Ranking का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Ranking का अर्थ होता है रैंक करते हुए होना या रैंक करने वाला, यानी कि रैंक का ही प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी आईएनजी फॉर्म होती है Ranking. और रैंक का अर्थ होता है श्रेणी में रखना, स्थान रखना, पद वितरण करना, ओहदा देना, पदस्थ होना, क्रमबद्ध करना, स्थान प्रदान करना, पद में ऊंचा होना, विशेष श्रेणी में रखना, उत्कृष्ट पद रखना, पंक्ति बांधना या छांटना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह जहाज का Ranking अधिकारी है तो आप कहेंगे he is the ship's ranking officer, he is the ship's ranking officer. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे Ranking अफसर थे तो आप कहेंगे he was the ranking officer, he was the ranking officer. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।